हेलो दोस्तों, welcome all of you to my YouTube channel, अपना stock analysis, I hope आप सब अच्छे हैं, दोस्तों आज का इस वीडियो में बात करेंगे PC Jewelers Limited stock को लेके, जो की jewelry sector से बिलोग करती है, काफी पुराना stock है और काफी सालों से stock काफी downside में trade कर रही है, तो stock में काफी लोग high में buy करके अभी भी फसे होंगे या काफी लोग जो है यह level में जो है अभी भी buy करने के लिए सोच रहेंगे, तो पुरा details में fundamentally और technically analyze करके पता करेंगे कि अगर आप phrase buy करना चाहते हैं, तो आपका strategy क्या होना चाहिए, और अगर आपने already buy करके हैं, तो आपका strategy क्या होना चाहिए, साथ ही में stock long term के लिए कै एक jewelry sector से बिलों करती है, gold, diamond, यह सब ornaments होगरा बनाती है, बेशती है, और बिजनिस करती है, तो काफी पुराना भी एक company है, PC Jewelers Limited, यह stock का अभी price चल रही है, आप देख सकते है, 25 उर्विया साथ पैसा का stock का price अभी चल रही है, और stock listed है, NAC और BAC दोनों में, stock NAC और BAC दोन साथ पैसा का low एक साल में, और 30 उर्विया सी पैसा का high एक साल में company ने दिखाया है, dividend stock नहीं देती है, और face value एक company का 10 उर्विया का, अगर बात करें बाकी parameter का, तो return on equity अभी करीब 1.46 percentage में positive में चल रही है, book value एक company का 89 रूपीज का, return on capital employed अभी करीब 6.10 percentage का positive में है, stock का PE mentioned क अगर नहीं है, तो कुछ इस तरह का mix setup number है, अगर बात करें market cap का, तो company का 1191 करोर का market cap company का है, 1191 करोर का market cap होला company है, तो market cap का इसाप से काफी एक बड़ी company है, कि यह जो company है 1191 करोर का एक company है, PC Jewelers Limited, बाकी parameter एक बार देख लेते हैं, टेक्निकली एक बार देखेंगे, टेक्निकली जैसे कि सबको पता है कि stock ने कुछ इस तरह का downside दिखाया था, जो की huge downside stock ने बनाने के बाद जो है, आप देख सकते हैं, 2020 से लेके, 2020 से लेके, अभी 22 हो गया, तो करीब 2 साल में company के stock, एक ही प्राइज में करीब करीब टेट कर रही है, 40 रुपी का नीचे और 10- 15 रुपया का ऊपर जो है company इसी range में काफी महिनों से या फिर सालों से बोल सकते हैं कि काफी सालों से जो है stock trade कर रही है, अगर बात करें एक साल का moment का, तो कुछ इस तरह का chart pattern stock ने एक साल में बनाया है, जो कि आप देख सकते हैं stock अभी 200 days moving average का ऊपर trade कर रही है, और 50 days moving average का अभी उपर जो है trade कर रही है, तो stock ने कुछ इस तरह का mix setup जो है chart pattern बनाया है, कभी up, कभी down, कभी up, कभी down, तो stock अभी तक settled नहीं है, तो बोलने का मतलब यह है कि stock का movement जो है, अभी तक clear नहीं है, तो बाकी parameter एक बात देख लेते हैं, competitors को देखेंगे, competitors में जो है, टाइटे quarterly भी एक बार देखेंगे, और yearly देखेंगे, ताकि picture picture जो है ज्यादा clear हो जाए, तो stock में अगर देखे quarterly result, quarterly result में तिन quarter का देखेंगे, June 2021 को company ने क्या था, 246 करोड का sales, September 2021 को company ने क्या था, 559 करोड का sales, जो की थोड़ा बड़ा है, थोड़ा नहीं, काफी ज्यादा improvement sales में है अगर December quarter का बात करें, तो करीब 600 करोड का sales company ने क्या था, तो sales improvement है, sales अच्छी दिख रही है, अगर बात करें, net profit का तो net profit में, करीब 59 करोड का loss company ने June quarter में क्या है, September quarter में क्या है, करीब 76 करोड का loss, और December quarter में क्या है, करीब 76 करोड का loss, तो continuously loss making company है, loss जो है company continuously quarter to quarter, कर रहे हैं अगर बात करें यह ली डेटा का तो यह ली कुछ इस तरह गा जो यह डेटा थीन साल का देखें गे जहां पर आप देख सकते हैं 2019 को कंपनी ने एक साल में शेल्स किया था 8369 करोड का मार्ष 2020 को सेल्स किया था 499 करोड का और अगर बात करें मार्च 2020 को 2021 को तो कंपणी ने सेल्स क्या था 2679 करोड का सेल्स कंपणी ने क्या था और Q4 का रेजल जो है 2022 को साथ से कंपणी 2273 करोड का सेल्स दिखा सकती है अगर बात करें तो सेल्स डिग्रो कर रही है सेल्स कंपणी का डाउन हो रही है अगर बात करें नेट प्रॉफिट का तो कंपणी ने मार्च 2019 में तीन करोड का लॉस किया था मार्च 2020 को जो है 78 करोड का प्रॉफिट किया था और मार्च 2021 को करीब 61 करोड का नेट प्रॉफिट किया था अगर बात करें नेक्स्ट 2022 का यर-on-year डेटा तो वहाँ पे आपको जो है 133 करोड का करीब-करीब नुक्सान दिख सकता है तो करीब-करीब 133 करोड का नुक्सान कंपणी नेक्स्ट यर-on-year डेटा Q4 में जो दिखाएगा वहाँ पे आपको दिख सकता है तो काफी भारी एक लॉस कंपनी साइट से सो करा सकती है अगर बात करें बार्विंग का तो कंपनी के आपास देख लेते हैं बॉरेंग कितना है तो करिब-करीब 3218 करोड का यह है डेट कंपनी के पास है जो कि आप देख सकते मार्केट कैप का ऑलसे करीब-0- weekend कंपनी के का यह करूड करोड का ओड़ी कंपनी का सेल्स डेट हुआ करता था चौबिस सो चबीस करोड़ का लेकिन अभी आप देख सकते हैं करीब 3218 करोड़ का डेट कंपनी के पास है तो कंटिनिवसली कंपनी जो है लॉस मेकिंग कंपनी है लॉस कर रहे है यह और और अगर बात करें डेट का तो डेट कंपनी का सबस्क favored भी आपकर बात करें तो कंपनी का डेट वेक कंटिनिवसली बढ रही है जो की का कंपनी के लिए अगर बात करें पाटी परेमिटर का टो एक बार कंपनी स्टेमेंन देखें देख लेते हैं लिटर में आप देख सकते हैं कि 54 54.53 परसेंटेज अब अभी होल्ड कर रही है प्रोमोटर्स जो की थोड़ा सा बड़ा है एज कंपेर टू डिसंबर 2020 में कंपणी का प्रोमोटर के पास हुआ करता था 46.44 44.53 परसेंटेज का स्टेक अभी जो है 54.53 परसेंटेज के स्टेक प्रोमोटर हो कर रहे है अगर बात करें देड़ा तरह स्टेक 1.49 परसेंटेज का बात करें अपना आइट स्टेक काफी कम किया हुआ अ और बाकि जो बाकि जो होल्डिंग है पबली का 42.97 परसेंटेज के स्टेक यह पर रोड कर रहे है पब्लिक तो कुछ इस तरह का जो है इस तरह का रिटन का तो कंपणी ने कुछ इस तरह का रिटन जो है लास्ट कुछ सालों में इन्वेस्टर्स को दिया है अगर बात करें एक वन मंथ में तो वन मंथ में कंपणी ने करीब 23 परसेंटेज का रिटन दिया है तीन मैं मैं माइ परसंटेज का निगेटिव में रिटर्न इन्वेस्टर्स को दिया है तो कुछ इस तरह का एक कंपणी जो पीसी जुएलर्स जो की लॉस्ट मेकिंग कंपणी है प्रमोटर का स्टेक ठीक है लेकिन एक कंटिनुवसली अपना स्टेक को डाउन किया है और सेल्स कंपणी का डाउन हो रही है तो कंपणी में काफी एक शेयरवोल्डर के लिए जो है काफी एक और पॉइंट ब्रिव है कि कंपणी का जो रेजल्ट जब तक इनलाइन नहीं होता है तो कंपणी साहित से अच्छा से रिटन करके ना दिये और नेक्स्ट क्यूफोर रेजल्ट में आपको साइट से फिर से एक बड़ा लॉस कंपनी दिखा सके तो फिर से यह जो कंपनी है फिर से आपको करीब करीब 20 रुपय का नीचे साइट से दिख सकता है तो अगर कोई फ्रेज बाई करना चाहते हैं तो वेट करें जो है क्यूफोर का जो रेजल्ट है वहापे अगर आपको अच्छा करेक्शन दिखे तो वहां से थोड़ा ले सकते हैं वैसे लॉंग टर्म के लिए अगर बात करें तो एक लॉट्री खेलने वाला जैसे ही बात है क्योंकि जोले रिशेक्टर है तो यह पीसी ज है नेक्ट बडियो में थैंक यू